आप सभी भक्तों का हमारे चैनल बी एस शर्मा भारद्वाज में स्वागत है। भक्तों, आज की कथा में हम श्रीमद् भागवत महापुराण के मासिक पारायण की सोलहवें दिन की कथा का वर्णन कर रहे हैं। आज जय विजय की कथा सबसे प्रथम है। जय विजय की कथा में भगवान ने जो है भक्ति का चित्र भी दिखाया है कि भगवान के दरबार में अगर कोई भी गलती करता है तो उसे दंड अवश्य दिया जाता है। कर्मों का फल सभी को भोगना पड़ता है, स्वयं परमात्मा भी अपने कर्मों का फल निदान करते हैं। तो आप सभी ध्यान लगा करके इस कथा का श्रवण करें। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम। श्री सूत जी महाराज से सोनक अट्ठासी हजार ऋषियों के प्रश्न हुए। श्री सूत जी महाराज ने सभी ऋषियों के प्रश्न का उत्तर दिया। उस कथा को आप जो श्रवण करें। नैमिषे सूतमासीन मविवाद्य मामतिम कथामृता रसस्वादः कुशला सौनिको ब्रवीत सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः। राजा परीक्षित ने पूछा कि भगवान, आपने बताया कि भगवान विष्णु ने देवताओं का पक्ष लेकर के दैत्यों का वध किया, परंतु मेरे मन में बड़ी शंका होती है। शंका ये हो रही है कि भगवान तो समदृष्टि हैं, देवता, मनुष्य, राक्षस, पशु, पक्षी, कीड़े मकोड़े सभी भगवान के द्वारा उत्पन्न हैं, इसलिए भगवान जो है सबको समदृष्टि से देखना चाहिए, पर वो हमेशा देवताओं का पक्ष लेकर के दैत्यों का वध क्यों करते हैं? दैत्यों में उनकी विषम दृष्टि क्यों है? भगवान श्री नारायण के गुणों के प्रति मेरे मन में संदेह हो रहा है। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, तुम्हारा प्रश्न बहुत अच्छा है, इससे भगवान का मंगलमय चित्र प्रगति होगा। हे राजन, भगवान नारायण जो हैं निर्गुण और प्रगति से परे हैं। भगवान का इस प्रगति से कोई भी संबंध नहीं है, परंतु लीला के लिए केवल इस सगुण शरीर का सहारा लेते हैं, सगुण अवतार लेते हैं और इन गुणों का सहारा लेते हैं, पर वास्तव में भगवान निर्गुण हैं। देवताओं की पराजय में धर्म का नाश होता है। अगर असुर बलवान हो जाते हैं तो संसार में धर्म का नाश होता है, इसलिए भगवान को असुरों का संहार करना पड़ता है। परंतु हे राजन, भगवान असुरों का संहार करते हैं, परंतु संहार में भी असुरों के ऊपर कृपा छिपी होती है, क्योंकि भगवान जिसका भी संहार करते हैं उन सभी को जन्म मरण से मुक्त कर देते हैं। देवता जन्म मरण से मुक्त नहीं हो पाते, उल्टे भगवान जिन असुरों का संहार करते हैं उन्हें सीधा अपने धाम भेज देते हैं। ऐसे दयालु भगवान हैं। युधिष्ठिर की यज्ञ में जब युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ करी थी, उस समय भगवान ने शिशुपाल का वध किया तो सबके सामने शिशुपाल की ज्योति भगवान में समा गई थी। दंत वक्र का भी वध किया, उसकी ज्योति भी भगवान में समा गई थी। तो नारद जी ने बड़ी सभा में धर्मराज युधिष्ठिर से इसी बात को बताया था कि निंदा, स्तुति, अभिमान ये सब केवल शरीर के धर्म हैं, भगवान की आज्ञा से कल्पित है। भगवान को ना निंदा का कुछ लगता है, ना अपमान होता है, ना उनका सम्मान होता है। केवल संसार में भक्तों की रक्षा के लिए, जीवों के कल्याण के लिए दंड का विधान किया करते हैं। यदुवंशियों ने, गोपियों ने भगवान को प्रेम से, कंस ने भय से, शिशुपाल दंतवक्र राजाओं ने द्वेष से, राक्षसों ने द्वेष से भगवान से जैसा ध्यान किया, भगवान ने सबको ही अपनी परम लोक की गति प्रदान करी। इसलिए असुर योनियों में भी भगवान ने उन राक्षसों का उद्धार किया है। एक समय युधिष्ठिर ने नारद जी से पूछा था कि भगवान, बारह भगवान के द्वारा हिरण्यकश्यप का वध हुआ, हिरण्याक्ष का वध हुआ और नरसिंह के द्वारा हिरण्यकश्यप का हुआ, भगवान ने उस समय पर भी उनका वध क्यों किया? जब देव ऋषि नारद जी ने इसी प्रश्न का उत्तर दिया था। इसका एक प्राचीन इतिहास सुनो। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, एक समय की बात है जब ब्रह्मा जी ने सृष्टि की रचना करी, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार चारों भाइयों को भी रचा। ये चारों ब्रह्म ऋषि भगवान की पूजा करने वाले अति श्रेष्ठ थे। चारों भाई एक दिन बैकुंठ द्वार पहुंचे और बैकुंठ में जैसे ही प्रवेश करने लगे, जय विजय नाम के दो द्वारपाल बैकुंठ के दरवाजे पर खड़े हुए थे। उन्होंने चारों ब्राह्मण भाइयों को रोक दिया। कहा, मुनिवर, इस समय भगवान जो है विश्राम करे, बिना आज्ञा के आप अंदर जा नहीं सकते। तो चारों भाइयों ने कहा, हमें भगवान का दर्शन करना है, हम ब्राह्मणों को किसी की आज्ञा लेने की आवश्यकता नहीं है। पर जय विजय ने रोक दिया कि हम भगवान के पार्षद हैं, क्योंकि जय विजय को अपना भगवान का पार्षद होने का अहंकार था।
जैसे रोका तो उस समय पर सनकादिक ऋषियों ने कहा, भगवान के दर्शन में तुम रुकावट डाल रहे हो, तुम चारों, तुम दोनों जो हैं भगवान के वैकुंठ लोक में रहने के अधिकारी नहीं हो, इसलिए तुम तीन जन्मों तक राक्षस हो जाओ। जब सनकादिक भाइयों का ये वचन सुना, जय विजय चरणों में गिर गए। उनका कोताल सुनकर के, ये आवाज सुनकर के भगवान विष्णु भी दरवाजे पर आए। उन्होंने सनकादिक ऋषियों का सम्मान किया। जय विजय एक तरफ हाथ जोड़ के खड़े हुए, आंखों से आंसू बहा रहे थे। सारा समाचार पता लगा। भगवान ने कहा कि हे ब्राह्मणों, आप जो मेरे इन दोनों द्वारपालों को जो है क्षमा कर दो। आपने इनको श्राप देकर के अच्छा किया जो आपने इनको दंड दे दिया है। जो मेरे दरबार में भक्तों को, ब्राह्मणों को रोकता है, उसको सजा यही मिलनी चाहिए, क्योंकि मेरे द्वार कभी ब्राह्मणों के लिए, भक्तों के लिए बंद नहीं होते। संत ब्राह्मण भक्त किसी भी समय मेरे दरबार में आ सकते हैं। इन्हीं के लिए तो मैं हमेशा अवतार लेता हूं। चारों भाइयों ने कहा, भगवान ये तीनों जो हैं, ये दोनों तीन जन्मों तक जन्म भोग करके तीनों जन्मों में आपके हाथ से मृत्यु को प्राप्त होकर के अपने पुराने स्वरूप में आ जाएंगे। तीन जन्म तक इन्हें राक्षस जन्म लेना पड़ेगा। जय विजय का पतन हुआ। जय विजय वहीं से चल करके दिति के द्वारा हरना कश्यप हरनाक हुए। इधर बारह भगवान ने हिरण्याक्ष का वध किया, क्योंकि हिरण्याक्ष जो है पृथ्वी को उठा करके पाताल लोक ले गया और पाताल में जाकर के उसे छिपा करके रख लिया। इधर पृथ्वी ना देख करके सभी देवता भयभीत हो गए। सभी प्रजा को कहाँ रखा जाए। ब्रह्मा जी को बड़ी चिंता हुई। ब्रह्मा जी ने जो है भगवान नारायण का ध्यान किया। उसी समय ब्रह्मा जी की नासिका से एक छोटा सा बारह का बच्चा निकल पड़ा। ब्रह्मा जी को छींक आई, जैसे वो निकला थोड़ी देर में उसने विशाल आकार ले लिया और विशाल आकार लेकर के गर्जने लगा। ब्रह्मा देवताओं ने स्तुति करी, सभी जान के स्वयं नारायण हैं। बारह भगवान के रूप में बारह भगवान जो है समुद्र को चीरते हुए पाताल लोक पहुंचे और वहां से पृथ्वी को उठाकर लाकर जल के ऊपर स्थापित किया। हरना कश्यप और भगवान हिरण्याक्ष का और भगवान नारायण का बारह अवतार का युद्ध हुआ। बारह भगवान ने हिरण्याक्ष का वध कर दिया। हिरण्याक्ष का वध होने पर सभी देवताओं ने जय जयकार किया। जब जय जयकार देवताओं की आवाज जो है हन्ना कश्यप को सुनाई दी तो हन्ना कश्यप को बड़ा क्रोध आया। हन्ना कश्यप ने कहा कि इन देवताओं के कहने पर विष्णु ने मेरे भाई का वध किया है, इसलिए जो है मैं इनका वध अवश्य करूंगा, मैं देवताओं को दुख दूंगा और ये विष्णु आज से मेरा शत्रु हो गया है।
इधर जो है, दिति माता अपने पुत्र के वध पर शोक करने लगी और हन्ना की पत्नी भी शोक कर रही थी। उस समय अपने भतीजे सुकुन संबर और अपने भाई की पत्नी और माता दिति को शांत करते हुए हन्ना कश्यप ने कहा, हे माता, हे बधु, तुम सब मेरे वीर भाई का शोक मत करो। उसने संग्राम में उत्तम गति प्राप्त की है। जैसे संसार में प्याव पर पानी पीने वालों का मिलन होता है, वैसे थोड़ी देर के लिए सब इकट्ठे होते हैं, फिर अपनी अपनी योनियों में चले जाते हैं। हन्ना कश्यप राक्षस होकर के दूसरों को समझाने के लिए बड़ी बड़ी ज्ञान की बातें कर रहा था। कहने लगा कि ये सब केवल संसार का भ्रम है। एक इतिहास कहता हूं जिसमें उसीना देश के राजा सुयज्ञ नाम का प्रतापी राजा था। उसे शत्रुओं ने युद्ध में मार डाला। रुधिर से लथपथ होकर पृथ्वी पर पड़ा था। सारा परिवार उसे घेर कर के शोक कर रहा था। स्त्रियां विलाप कर रही थी। यह देखकर के यमराज एक छोटे से बालक का रूप धारण करके आए और कहने लगे, बड़े आश्चर्य की बात है, ये सभी मुझसे अवस्था में बड़े हैं, संसार की गतिविधि को जानते भी हैं कि जहां से ये जीव आया वही लौट कर के चला गया है। एक दिन सभी को जाना है, फिर भी व्यर्थ में ये शोक क्यों कर रहे हैं? इनसे तो हम ही अच्छे हैं। हमारे माता पिता ने हमें जंगल में छोड़ दिया, फिर भी कोई चिंता नहीं, हम जंगल में रहते हैं, वह हमें कोई जंगली जंतु खाता भी नहीं है, क्योंकि हमें विश्वास है जिसने गर्भ में रक्षा करी वही हमारी रक्षा भी करेगा। ईश्वर का विधान कोई टाल नहीं सकता। ये जगत एक केवल खिलौना है। भाग्य अनुकूल हो तो मार्ग में गिरी हुई अपनी कीमती वस्तु भी मिल जाती है, अगर भाग्य प्रतिकूल हो तो तिजोरी के अंदर रखा हुआ सुरक्षित वस्तु भी नष्ट हो जाती है। ये प्राणी जो है सदा अने अनाथ प्राणी जो है देवताओं की कुदृष्टि से, कृपा दृष्टि से बचता है, कुदृष्टि से पतन की ओर चला जाता है। नारद जी कहते हैं, युधिष्ठिर, इस प्रकार से हन्ना कश्यप ने अपने परिवार को समझाया और उसके बाद में हन्ना कश्यप ने मन में विचार किया, मुझे कोई जीत ना सके, मैं अजर अमर हो जाऊं, ऐसी तपस्या करूंगा, मेरा एक छत्र राज हो। हन्ना कश्यप ऊपर को हाथ उठा करके एक पैर से अंगूठे से खड़े होकर के ब्रह्मा जी की तपस्या मंदराचल पर्वत पर करने लगा। देवताओं ने सुना हन्ना कश्यप तप कर रहा है। सभी देवता अपने अपने स्थान लौट आए, परंतु हन्ना कश्यप को तप करते हुए देवताओं के एक हजार वर्ष बीत गए।
तप के प्रभाव से उसका जटा मंडल सूर्य के समान चमकने लगा, जिससे भयंकर अग्नि निकली, तीनों लोगों को जलाने लगी। उस अग्नि को जो है, सभी देवता भयभीत हुए, उसकी लपटें स्वर्ग तक पहुँची। देवताओं ने ब्रह्मा जी की स्तुति करी। ब्रह्मा जी जो है, हन्ना कश्यप के पास में आए और हन्ना कश्यप से कहा, हे हन्ना कश्यप, तुम्हारे मन में जो भी इच्छा हो, हमसे वरदान मांग लो। हन्ना कश्यप ने कहा कि प्रभु, अगर आप मुझ पर प्रसन्न हैं तो आपके रचे हुए किसी भी प्राणी से मेरी मृत्यु ना हो। बाहर भीतर दिन रात पृथ्वी आकाश नर से मनुष्य से सुर असुर से शस्त्र अस्त्र से बारह महीने कभी मेरी मृत्यु ना हो। संसार में मेरे छत्र राज हो, सारी सिद्धियाँ मेरे समीप निवास करे। ब्रह्मा जी हन्ना कश्यप के वचन सुनकर के उसे वरदान देकर अंतर्ध्यान होने लगे। ब्रह्मा जी ने कहा, बेटा, मनुष्यों के लिए बल दुर्लभ है, फिर भी तुम्हें देता हूँ, तुम्हारा मनोरथ सफल हो। ब्रह्मा जी लोग को चले गए। हन्ना कश्यप जो है अपने घर को लौटाया। सारे लोकपालों को, देवताओं को जीत करके उनके राज्य छीन लिए और महेंद्र के दिव्य भवन नंदन वन पर भी उसने कब्जा कर लिया। रिद्धियाँ सिद्धियाँ उसके चरणों में लौटने लगी। त्रिदेवों को छोड़कर सभी देवता उसके सामने हाथ जोड़े खड़े रहते थे। सातों दीपों में हन्ना कश्यप का अखंड राज था। पृथ्वी बिना बोए बिना जोते ही अन्न उपजा करती थी। स्वर्ग अंतरिक्ष के देवता नाना प्रकार की वस्तुएँ देकर उसके मन को प्रसन्न करने की चेष्टा करते थे। समुद्र अपनी पत्नियों के साथ में रत्न राति राशि जो है रत्न मूल्य भेंट करते थे। उसके समय पर हर ऋतु में सब ऋतुओं के फल पुष्प लगा करते थे। सभी लोगों का अकेले ही आधिपत्य करने लगा। केवल बेचारे देवता वायु पी पी कर के रह रहे थे, क्योंकि हन्ना कश्यप के राज में पूजा पाठ यज्ञ हवन सब कुछ नष्ट हो गया। कोई भी देवताओं की पूजा करने वाला नहीं था, कोई धर्म को नहीं मानता था, सभी अधर्म में रत हो गए। सभी देवताओं ने भगवान विष्णु की शरण ली। भगवान विष्णु ने कहा, देवताओं चिंता ना करो, कोई भी प्राणी जब देवता, वेद, गौ, ब्राह्मण, साधु, धर्म और मुझसे द्वेष करने लगता है, तब उसका शीघ्र विनाश हो जाता है। मैं जो है शीघ्र अवतार लूँगा, परंतु उससे पहले इसके घर में मेरे भक्त का जन्म होगा, वही इसके विनाश का कारण बनेगा। सभी देवता अपने अपने स्थान लौट आए। हन्ना कश्यप के चार पुत्र हुए, जिनमें सबसे छोटा प्रहलाद था। प्रहलाद जो है हर समय पर भगवान की भक्ति करता रहता था। कभी भगवान के ध्यान में मग्न होकर के हंसता, कभी नाचता, कभी गाता, भगवान के ध्यान में मग्न रहता था।
प्रहलाद जब थोड़ा बड़ा हुआ, हिरण्यकश्यप ने देवताओं के गुरु शुक्राचार्य से कहा, गुरुवर, आप जो मेरे इन मेरे पुत्रों को ज्ञान दे। शुक्राचार्य की आज्ञा से शुक्राचार्य के दो पुत्र संड और मर्क जो हैं, वो बच्चों को पढ़ाने लगे। प्रहलाद भी पढ़ने जाने लगा, परंतु प्रहलाद का क्या काम था? जैसे खाली समय होता उसमें बैठा हुआ वो भगवान नारायण का भजन करता, हर समय भजन करता और बच्चों को बुला लेता, उन्हें भी भगवान का कीर्तन करवाता। इस तरह से प्रहलाद ने बच्चों को भी ज्ञान दिया कि तुम्हें जो है इस समय पर भगवान का ध्यान करना चाहिए। ये संसार में जन्म मनुष्य का जन्म मिला है, भगवान की भक्ति करने के लिए मिला है, ना कि हमें इस संसार के सुखों को भोगने के लिए। इधर हिरण्यकश्यप ने जो है जब अपने पुत्र के द्वारा भगवान विष्णु की भक्ति का प्रचार सुना तो अपने पुत्र से कहा, बेटा तुम्हारा कल्याण हो, सच सच कहना, तुम्हारी विपरीत बुद्धि कैसे हो गई? प्रहलाद ने कहा, पिताजी विपरीत बुद्धि नहीं है, ये केवल श्री हरि का प्रभाव है, संसार में सच्चे पिता वही हैं। प्रहलाद के वचन सुनकर हिरण्यकश्यप को क्रोध आया। गुरु पुत्रों से कहा कि इसे दंड दो, किसी भी तरह से सुधारो। गुरु पुत्र जो है प्रहलाद को ज्ञान देने लगे, अनेक तरह से राक्षस राजनीति समझाने लगे। फिर जो है हिरण्यकश्यप के पास ले गए। हिरण्यकश्यप ने कहा कि बेटा अब बताओ तुमने क्या गुरु से सीखा है? तब प्रहलाद ने कहा, पिताजी मैंने जो सीखा है वो तुम्हें बताता हूँ। श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्यम तथा साक्ष्य आत्मनिवेदनम। भगवान की नौ प्रकार से भक्ति की जाती है। श्रवण भगवान की कथा सुनना, कीर्तन भगवान का कीर्तन करना, विष्णु भगवान विष्णु का ध्यान करना, स्मरण करना, उनकी सेवा करना, उनका अर्चन करना, उनकी वंदना करना, उनकी दास्यता स्वीकार करना, पूजा पाठ करना और उनसे सखा भाव रखना और उनसे आत्मा से निवेदन करना। हे पिताजी, भगवान विष्णु की कथा सुनने में परीक्षित के समान रहना चाहिए, कीर्तन करने में सुखदेव जी के समान, स्मरण में प्रहलाद के समान, मेरे समान होना चाहिए। ये सुनकर के जो है ना कश्यप को क्रोध आया, कहा कि अरे मूर्ख, तूने गुरुओं से क्या सीखा है? उन गुरु पुत्रों से कहा, तुमने मेरे पुत्र को क्या सिखा दिया? उनका महाराज हम तो सही सिखा रहे थे, पता नहीं और बच्चों को भी बिगाड़ रहा है। तब हिरण्यकश्यप को क्रोध आया। उस हिरण्यकश्यप ने ऊंचे पार से प्रहलाद को नीचे ढकेलवा दिया, परंतु वहां पर भी भगवान विष्णु ने रक्षा करी। हाथियों के नीचे डाला तो वहां पर भी जो हाथी पीछे हट गए।
उबलते हुए तेल में डाला तो वो तेल भी ठंडा पड़ गया। उसके बाद में प्रहलाद को जो है सांपों से भरे वो कुंड में डलवाया गया, वहां पे भी सर्प जो है उसकी सेवा करने लगे, दूर हट गए। इस तरह से जहर दिया गया, जहर का भी अमृत बन गया, क्योंकि भगवान विष्णु जिसकी रक्षा करते हैं उसका संसार में कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। प्रहलाद की हर जगह पर रक्षा देख करके हिरण्यकश्यप बड़ा दुखी हुआ। उसी समय उसकी बहन होलिका आई। होलिका ने कहा, भैया चिंता ना कर, मुझे शंकर जी के वरदान से ऐसी चुनरी प्राप्त हुई है जिसको उड़ करके अगर मैं अग्नि में बैठूंगी तो मैं बच जाऊंगी और प्रहलाद जल जाएगा। होलिका जो है प्रहलाद को लेकर के जैसी अग्नि में बैठी, उसी समय भगवान की लीला से आंधी चली और चुनरी जो है प्रहलाद पर चली गई और प्रहलाद जो बच गया। होलिका उसी अग्नि में जलकर के राख हो गई। इसलिए उस दिन होलिका दहन मनाते हैं जो जो फागुन के महीने में आता है। हिरण्यकश्यप ने ये सब कुछ देखा कि इसका तो कहीं भी पत नहीं हो रहा, आ तो ये सब कुछ सबको बिगाड़े देता है। हिरण्यकश्यप को क्रोध आया और एक दिन कहने लगा कि प्रहलाद, तू इतना बिगड़ गया है तो अपने पिता की भी नहीं सुनता। आज देखता हूं मेरे हाथों से तुझे तेरा विष्णु कैसे बचाता है। प्रहलाद जी ने कहा, पिताजी मेरे विष्णु हर जगह पर है, मेरी रक्षा करेंगे। तो हिरण्यकश्यप बोला कि इस खंबे में भी हैं। प्रहलाद जी ने कहा, हम में तुम में खड़ग खंभ में राम हमारा है, हमारा प्रभु हम में भी है, तुम में भी है, इस खंबे में भी है, तलवार में भी है। उसी समय हिरण्यकश्यप ने क्रोधित होकर के जोर से गदा खंबे पे मारी तो खंबे में आहत हुआ और टास करते हुए उसी समय पर नरसिंह भगवान प्रकट हो गए, जिनका नीचे का सिर, नीचे का धड़ मनुष्य का था, ऊपर सिर सिंह का था। बोलो नरसिंह भगवान की जय। जिसे देख करके हिरण्यकश्यप भयभीत हो गया कि ब्रह्मा जी की सृष्टि में ऐसा कोई जीव नहीं है। नरसिंह भगवान ने खेल ही खेल में युद्ध हुआ, सभी राक्षस आ गए, हिरण्यकश्यप को उठाया, दिल्ली पर ले गए और अपने दोनों पैरों पर अपनी गोदी में रख लिया और कहे, हिरण्यकश्यप बता, दिन है या रात है? इस समय सायकाल है, ऊपर है ना नीचे है, तू मेरी गोदी में है, तू बाहर है ना भीतर है, दिल्ली पर है, बारह महीना भी नहीं है, अधिक मास है। मैं नर हूं ना नारायण हूं, केवल नरसिंह हूं, ना अस्त है ना सस्त है, देखो मेरे नाखून है। ये कहकर के हिरण्यकश्यप का पेट फाड़ डाला, उसकी आंतें बाहर निकल आई। सबके देखते देखते हिरण्यकश्यप की ज्योति जो है भगवान में समा गई। उस समय भगवान श्री नारायण को जो है नरसिंह भगवान को बहुत क्रोध आया। नरसिंह भगवान के क्रोध से तीनों लोक भयभीत हो गए। तब प्रहलाद जी ने नरसिंह भगवान की स्तुति करी, चरणों में गिर पड़े, प्रभु आपके इस क्रोध से मैं भयभीत हो रहा हूं, अब इस राक्षस की मृत्यु हो चुकी है, आप शांत हो जाएं।
नरसिंह भगवान अपने स्वरूप में आ गए। हिरण्यकश्यप की जगह पर प्रहलाद को राज सिंहासन पर बैठाया और सबके देखते देखते नरसिंह भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, इस तरह से भगवान श्री हरि ने नरसिंह अवतार लेकर के हिरण्यकश्यप का वध नहीं किया, उसको मुक्ति प्रदान करी। हिरण्यकश्यप हिरण्याक्ष को जो है एक जन्म के पाप से मुक्त करा। ये भगवान श्री हरि की लीला होती है। भगवान जो है अपने भक्तों पर हमेशा कृपा ही करते हैं। जो प्राणी भगवान श्री नारायण का ध्यान करता है, उसके सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। नारद जी से युधिष्ठिर ने पूछा, भगवान, आपने जो चार धर्मों के आश्रम बताए हैं, आश्रम धर्म क्या होता है? तब नारद जी ने बताया था। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, नारद जी ने बताया ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास, ये चार आश्रम होते हैं। इनमें ब्रह्मचारी के जो लक्षण होते हैं, ब्रह्मचारी जितेंद्रिय रह करके गुरु की सेवा करें, नम्रता पूर्वक गुरुकुल में निवास करें। ब्रह्मचारी को चाहिए, एक तो नैष्ठिक ब्रह्मचारी होता है जो हमेशा के लिए ब्रह्मचर्य पालन करता है, एक केवल विद्याधन करने तक ब्रह्मचर्य पालन करता है, उसके बाद में गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर लेता है। ब्रह्मचारी को हमेशा चाहिए, शिष्य को चाहिए गुरु पढ़ने को बुलाए तब वेदाध्ययन करे, चंचलता नहीं करे। ब्रह्मचारी को चाहिए जो हमेशा ब्रह्मचारी रह रहा है, स्त्रियों की कभी चर्चा ना करे, ना ही सुने। युवती गुरु पत्नी भी बासल से तेल उपटन लगाने को कहे तो उसे ना लगवाए, क्योंकि स्त्री अग्नि स्वरूप है, पुरुष घृत भरे घट के समान है, दोनों का संयोग होने पर पिघलना आवश्यक है। इसलिए पिता को भी चाहिए पुत्री के साथ कभी एकांत में ना बैठे। ब्रह्मचारी अपने शरीर का कभी भी श्रृंगार नहीं करे। ब्रह्मचारी को चाहिए जब ब्रह्मचर्य का, यानी कि अगर गुरुकुल से वो गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करना चाहता है, गुरु दक्षिणा लेकर के गृहस्थी वानप्रस्थ संन्यासी जैसा आश्रम या नैष्ठिक ब्रह्मचारी में रह के वही निवास करना चाहे तो कर सकता है। इस तरह से उसके बाद में संन्यास धर्म, संन्यासी जो होता है उसे जो है हमेशा संसार त्याग करके वन में निवास करना चाहिए, किसी ग्राम नगर में रात्रि में निवास नहीं करना चाहिए। उसे अपने शरीर पर एक वस्त्र के अलावा कोई वस्त्र धारण नहीं करना चाहिए। सात घरों से जो भिक्षा मिल जाए उसी से संतुष्ट होना चाहिए। जो संन्यासी होता है वो कभी शिष्य नहीं बनावे, ग्रंथों का ज्यादा अभ्यास नहीं करे। संन्यासी कभी काठ की अथवा फोटो की भी मूर्ति का जो स्त्री हो उसका स्पर्श ना करें।
स्त्रियों की बातें भी नहीं करे, स्त्रियों का मुख भी संन्यासी को देखना वर्जित है। सन्यासियों को इस तरह से आश्रम में रह करके ही जो भिक्षा मांगने भी जाए तो नीचे को सिर झुका के रहे, ऊपर सिर उठा करके ना देखे। इस प्रकार से संन्यासी अपने गृहस्थ आश्रम का पालन करे और किसी स्त्री का स्पर्श हो जाता है, कोई चरण स्पर्श कर लेती है, किसी भी का स्पर्श हो जाता है, उस दिन स्नान करके भोजन भी नहीं करे। इतना नियम होना चाहिए। ये संन्यासी की अजगर वृत्ति होती है, संन्यासी की ही धर्म होते हैं। संन्यासी इस प्रकार से अपने धर्मों की रक्षा करें। इसके बाद में युधिष्ठिर ने कहा, हे भगवान, आपने दो आश्रम के बताए, तीना तीसरा वान पृष्ठ क्या होता है? तब श्री सुखदेव जी कहते हैं, राजा परीक्षित, नारद जी ने बताया, वान पृष्ठि जो होता है, उसे हमेशा अवधूत वेश धारण करना चाहिए। वान पृष्ठि में रहे, वान पृष्ठि के बाद में अवधूत वेश धारण कर ले। अवधूत वेश ऐसा होता है जिसमें अजगर की वृत्ति होती है, ना वो किसी से किसी का बुरा सोचता, ना किसी का भला सोचता, जो कुछ प्राप्त हो जाता है उसी में प्रसन्न रहता है। उसे कोई गाली दे, पत्थर दे या पूजा करे, सब में नर नारायण का स्वरूप देखता है। और चौथा जो आश्रम है वो गृहस्थ आश्रम है। हे राजन, गृहस्थ आश्रम से बढ़कर के कोई आश्रम नहीं है। गृहस्थी में रहकर के परमात्मा को पाया जा सकता है। भगवान के जितने भी अवतार हुए गृहस्थी में हुए हैं, कोई संन्यासी और कुल में नहीं होते। गृहस्थ आश्रम ही सभी आश्रमों का जन्मदाता है। गृहस्थ आश्रम के सारे ही सारे आश्रम चलते हैं। गृहस्थ आश्रम अन्न देता है, जिनसे ब्रह्मचर्य, संन्यासी, वानप्रस्थी, परमहंसों का गुजारा होता है। इसलिए गृहस्थ आश्रम में रहकर के जो भक्ति करता है वो परम पद को प्राप्त होता है। गृहस्थ आश्रम में और आश्रमों में गलती हो जाती है तो दंड मिलता है, पर गृहस्थ आश्रम में कोई गलती हो जाती है तो उसका सुधार भी हो जाता है। गृहस्थ आश्रम में कुछ बातों का ध्यान रखें। गृहस्थ आश्रम में रखें कि अपनी कमाई में से कुछ अंश दान में जरूर निकालें। कोई भूखा दरवाजे पर आ जाए तो भूखे प्यासे को भोजन अवश्य दें। गौ का ग्रास निकाले, अतिथि का कभी तिरस्कार नहीं करे, यथाशक्ति दान दे और कभी किसी की निंदा चुगली में ना पड़े। इस तरह से गृहस्थी को जो है हमेशा नियमों का पालन करना चाहिए और जो भगवान की कथा सुनते रहते हैं, कीर्तन करते रहते हैं, यथाशक्ति दान निकालें। अक्षय तीज, अक्षय नवमी, अमावस्या, चंद्र सूर्य ग्रहण, संक्रांतियों में इनमें जो है दान पुण्य करता रहे, पितरों का श्राद्ध करे, एकादशी पर भगवान का व्रत करे, भगवान का कीर्तन करे, ब्राह्मण भोजन कराए। इसी से गृहस्थी जो है परम पद को प्राप्त हो जाता है। गृहस्थी किसी के दिल को ना दुखावे।
गृहस्थ आश्रम से बढ़कर के कोई आश्रम नहीं रहता, क्योंकि गृहस्थ आश्रम में जो है सभी पितर भी तृप्त होते हैं, सभी पितरों की कृपा प्राप्त होती है। गृहस्थी को चाहिए कभी मांस मदिरा का प्रयोग ना करें, सात्विक भोजन ग्रहण करें और सात्विक भोजन कर ग्रहण करके भगवान की हमेशा पूजा पाठ करता रहे। नारद जी ने कहा, राजन, मैंने भी जो है पूर्व जन्म में एक गृहस्थी होते हुए भी भगवान को प्राप्त किया था, भगवान की भक्ति करी थी। देखो पूर्व जन्म में मैं एक साधारण दासी पुत्र होते हुए भी आज देव ऋषि पद को प्राप्त हो गया। अब मैं भगवान की भक्ति में जीवन व्यतीत कर रहा हूँ। हे राजन, तुम गृहस्थ आश्रम में रह कर के ही भगवान को प्राप्त कर सकते हो। भगवान को प्राप्ति का गृहस्थ आश्रम ही सबसे बड़ा साधन है। जिस तरह से राजा शत्रुओं को जीतने के लिए किले का सहारा लेता है, उसी तरह से काम, क्रोध, मद, लोभों को जीतने के लिए प्राणी को गृहस्थ आश्रम का सहारा लेना चाहिए। जो शुरू में संन्यास हो जाता है, बाद में गृहस्थी प्राप्त करता है, गृहस्थी में धकेल जाता है तो उसका पतन होता है। इसलिए पहले गृहस्थी भोग करके तब संन्यास लेना चाहिए। सबसे पहले गृहस्थ आश्रम में जरूर रहे, गृहस्थ आश्रम का पालन जरूर करें। सुखदेव जी कहते हैं, राजन, इस प्रकार से देव ऋषि नारद जी ने राजा युधिष्ठिर को गृहस्थ आश्रम के धर्मों का उपदेश दिया। युधिष्ठिर ने नारद जी का पूजन किया और नारद जी जो है ब्रह्मलोक को चले गए। हे राजन, अब जो हम अगली कथा में जो है आपके सामने पांचवें अष्टम स्कंद की कथा में भगवान के द्वारा गज के उद्धार की कथा भी सुनाएंगे, जिसमें गज ग्राह की कथा है, भगवान की लीलाओं कथा है। आज की कथा कहीं पर विश्राम करते हैं। बोलो श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।